आपने भी ये सेंटेंस ना कभी ना कभी जरूर बोला होगा या लोगों के मुंह से सुना होगा, he prefers tea over coffee, वो चाय को ज्यादा प्रेफर करता है coffee की बजाय। या फिर आपने सुना होगा he prefers tea than coffee, वो चाय से ज्यादा coffee पसंद करता है। या आपने लोगों के मुंह से सुना होगा you are senior than me, आप मुझसे बड़े हो। अब क्या होता है जब हम हिंदी बनाते हैं ना, हमें से की फीलिंग आने की वजह से हम then या ओवर को लगाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे ना बड़ा ग्रामेटिकली अच्छा सा concept है जो स्पोकन में आपकी इंग्लिश को सुधार देगा, तो ध्यान से सुनिएगा। ये जितने भी शब्द है ना, चाहे आप प्रेफर यूज कर रहे हो, चाहे आप सीनियर यूज कर रहे हो, इसके साथ कभी भी then या ओवर को पोजीशन देने की बजाय सिर्फ एक ही शब्द यूज होता है और वो है टू। और ऐसे सिर्फ ये दो शब्द नहीं है, बहुत सारे होते हैं। Prefer, prior, preferable, senior, junior, anterior, posterior, elder, ये सारे ऐसे शब्द हैं जिनके साथ then या ओवर से कभी भी तुलना नहीं की जाती, हमेशा किसे प्रेफर करते हैं? टू को। तो अगर आज के बाद आप इस सेंटेंस को सही इस्तेमाल करना चाहते हैं तो you must say I prefer tea to coffee, I prefer coffee to tea, you are senior to me, I am junior to you. कभी भी then और ओवर के इस्तेमाल से बचें या इस्तेमाल करें ना, हर जगह क्या लगाएं? टू लगाएं।